हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू ग्यानी एक्सपी चैनल, आज हम प्रैल के लास्ट वीक से रिलेटेट, सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स को डिस्कस करेंगे, आप ये वीडियो स्टार्ट से इन तक जरूर देखिए, लेटी स्टार्ट, क्वेस्टन है, 22 अप्रैल 2019 को दुनिया भर में पिर्थवी दिवस मनाया गया, जिसकी सुरुवात कब हुई थी, यानि इस क्वेस्टन का सी ओप्शन सही है, अब ये मनाये क्यों जाता है, पिर्थवी के सनरच्छड में सही योग और समर्थन प्रदान करने के लिए, दुनिया भर में हर साल 22 अप्रैल को बिस्व पिर्थवी दिवस मनाया जाता है, और इस वर्थ की बिस्व पिर्थवी दिवस की थीम है, प्रोटेक्ट दर इस्पिसीज, मिन्स जीव प्रजातियों की रच्छा करें, Next question है, हाली में बिस्व पुस्तक एवं कॉपी राइट दिवस कम मनाया जा? हाली में बिस्व पुस्तक एवं कॉपी राइट दिवस 23 अप्रैल को मनाया जा? यानि इस question का D option सही है, अब ये मनाये क्यों जाता है? साहित ती जगत के एक famous writer थे William Shakespeare उन्हीं की याद में हर साल 23 अप्रेल को 200 पुस्तक एवं copyright दिवस मनाये जाता है Shakespeare अपने जीवन में लगभग 35 नाटक और 200 से अधिक कविताय लिखी है उनकी इस उप्लब्दी को देखते हुए UNESCO 1995 से हर साल 23 अप्रेल को 200 पुस्तक एवं copyright दिवस मनाता है यहाँ से एक question ये पूछे जाता है कि भारत में 200 पुस्तक दिवस एवं copyright दिवस मनाने की शुरुवात कब हुई थी? भारत में 200 पुस्तक एवं copyright दिवस मनाने की शुरुवात हुई थी 2001 में 200 पुस्तक दिवस को copyright दिवस और अंतराश्टी पुस्तक दिवस के नाम से भी जाना जाता है हाली में 200 मलेरिया दिवस मिन्स वर्ल्ड मलेरिया डे कम मनाया गया? हाली में 200 मलेरिया दिवस 25 अप्रेल को मनाया गया यानि इस कोश्चन का C option सही है इसका उद्देश क्या है? इसका उद्देश मलेरिया से लोगों को जागरूप करना और उनकी जान की रच्छा करना है और इस वर्ड की 200 मलेरिया दिवस की थीम है Zero malaria starts with me मिन्स मलेरिया को खत्म करने के लिए सभी व्यक्तियों को अपने अस्तर पर प्रियास करने चाहिए और इसकी सुरुवात वो खुश से करें Next question है हाली में राष्ट्री पंचायती राजदिवस कम मनाया गया? हाली में राष्ट्री पंचायती राजदिवस 24 अपरेल को मनाया गया? यानि इस question का B option सही है Next question है हाली में 20 बहुत धिक समपता दिवस मिन्स World Intellectual Property Day कम मनाया गया? हाली में 20 बहुत धिक समपता दिवस 26 अपरेल को मनाया गया? यानि इस question का C option सही है अब ये मनाया क्यों जाता है? बहुत धिक समपता संगठन की अस्थापना 26 अपरेल 1970 को हुई थी इसलिए हर साल 26 अपरेल को बहुत धिक समपता दिवस मनाया जाता है बिस्व बहुत धिक समपता दिवस, बहुत धिक समपता अधिकारो, पेटेंट, ट्रेड मार्क और योगिक डिजाइन और कॉपीराइड की भूमक्या के बारेम जागरुता फैलाने के लिए मनाया जाता है और इस वर्स की बिस्व बहुत धिक समपता दिवस की थीम है रीच फार गोल्ड, आईपी एंड, स्पोर्ड्स नेश्ट कोस्चन है निम्न लिखित में कौन सा देश मलेरिया का टी का लॉंच करने वाला बिस्व का पहला देश बन गया है मलेरिया का टी का लॉंच करने वाला बिस्व का पहला देश बन गया है मलावी यानि इस कोस्चन का भी आप्सन सही है दुनिया का पहला मलेरिया का टी का अफ्रीकी देश मलावी ने लॉंच किया बिसुभर में प्रतेग साल अंगिनत मौतों के कारण मलेरिय का पहला टीका लॉंच किया गया है यह टीका पांच महीने से दो साल तक की बच्चों के लिए है इस टीके का नाम है RTS Yes Next question है हाल ही में 77 मास्टर दीनानात मंगेशकर पुरसकार से किसको सम्मानित किया गया है हाल ही में 77 मास्टर दीनानात मंगेशकर पुरसकार से सलीम खान को सम्मानित किया गया है यानि इस question का C option सही है 24 अप्रेल 2019 को बॉलीवूड के मसहूर लेखक सलीम खान, फिल्म निर्देशक मदूर वंडारकर और अभिनेत्री हेलन को सतातर्मे मास्टर दीनानात मंगेशक के पुरुषकार से नमाजा गया और दीनानात मंगेशकर थे कौन? दीनानात मंगेशकर मसहूर गयक लता मंगेशकर के पिता हैं, दीनानात मंगेशकर अपने समय के फेमस मराटी थीटर के एक्टर और गयक थे, उन्हीं की याद में यह सम्मान हर साल दिया जाता है Next question है Ceciels में भारत के नए उच्चा यूद के पत पर किसे न्यूक किया गया है? Ceciels में भारत के नए उच्चा यूद के पत पर दलवीर सिंग सुहाग को न्यूक किया गया है? यानि इस question का D option सही है पूरु सेना अध्यच जन्रल दलवीर सिंग सुहाग को हिंद महासागर देश Ceciels का नया उच्चा यूक प्वाइंट किया गया है Next question है किस देश ने जमीन पर नकली मंगल गरह बनाया है? चीन ने जमीन पर नकली मंगल गरह बनाया है? यानि इस question का D option सही है चीन के चिंचांग सहर से 40 किलोमीटर दूर गोबी रेगिस्तान में नकली मंगल गरह बनाया गया है इसे लाल गरह का मॉडल सिमुलेटर नाम दिया गया है अब बात है चीन की चीन का काइपिटल है बीजिंग और चीन का करेंसी है रेण मिन भी और चीन की प्रेजेंट टाइबी प्रेसिडेंट है जी जिन पिंग Next question है 213 सुचकांग 2019 में भारत को कौन सा अस्थान प्राप्थ हुआ 213 सुचकांग 2019 में भारत को 140 सा अस्थान प्राप्थ हुआ है यानि इस question का D option सही है अंतराष्टी संसद्वारा 18 अप्रेल 2019 को 217 सुचकांग 2019 का रिपोर्ट जारी हुआ इस रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग पिछले वर्स की तुलना में दो अस्थान पीछे में 2018 में 138 अस्थान पर था और अब 2019 में 140 अस्थान पर पहुँच गया है इस सर्वेट छण में 180 अस्थी देशों को सामिल किया गया है इस सुचकांग में नार्वे प्रथम अस्थान पर और फिनलेंड सेकंड स्थान पर निष्ट कोस्चन है हाल ही में रॉय सोसाइटी लंदन में सामिल होने वाली पहली भारती महिला वैग्यानिक कौन है गगन दीप कंग यानि इस कोस्चन का ए आप्शन सही है हाल ही में भारती मूल की वैग्यानिक गगन दीप कंग लंदन की प्रतिष्ठित रॉय सोसाइटी में सामिल होने वाली पहली भारती महिला बन गई है निष्ट कोस्चन है ACN Boxing Championship 2019 में किस मुक्के बाज ने स्वडपदक जीता ACN Boxing Championship 2019 में अमित पंगाल ने स्वडपदक जीता है यानि इस कोस्चन का ए आप्शन सही है भारती मुक्के बाज अमित पंगाल ने ACN Boxing Championship 2019 में 52 की ग्रभारवर्ग में भारत के लिए स्वडपदक जीता अमित पंगाल ने लगातार दूसरी बाज स्वडपदक जीता है इससे पहले वर्ष 2017 में भी उन्होंने स्वडपदक जीता था इसके अलावा भारती मुक्के बाज पूजा रानी ने 81 के ग्रभारवर्ग में महिलाओं की स्रेडी में सीर्थ पर रही और स्वडपदक हासिल किया भारत ने इस प्रतियस परधा में कुल 13 पदक जीते हैं जिसमें दो स्वडपदक, चार दाज़त पदक और साथ कांस पदक हैं निश्ट कोस्चन है हाल ही में RBI ने 20 रुपई के नया नोट जारी करने की घोषड़ा की जिस पर किस सांस्कितिक विरासत का चित्रड होगा RBI ने 20 रुपई के नया नोट जारी करने की घोषड़ा की है जिस पर एलोरा की गुफ़ा का चित्रड होगा यानि इस कोस्चन का भी आप्शन सही है RBI जल्द ही 20 रुपई का नया नोट जारी करेगा और ये नया नोट महात्मा कांधी सीरीज में जारी होगा इस नोट पर RBI गवर्नर सक्तिकान दास के हस्ताचर होंगे इस नया नोट के पीछे एलोरा की गुफ़ाव का तस्बीर रहेगी जबकि आगे हिस्स्टे पर असोक अस्तम बना होगा इस नोट की साइच 63 मिलिमीटर चोड़ा और 119 मिलिमीटर लंबा होगा निष्ट कोस्चन है के लिए बढ़ा दिया है यानि इस कोस्चन का सी ओप्षन सही है 23 अप्रेल को भारत सरकार ने चीन से आयात होने वाले चाकलेट दूद और इसके उत्पादों पर रोग को अनिस्चित काल के लिए बढ़ा दिया है प्रतिबंध पहली बार सिप्तेंबर 2008 में लगाया गया था भारत दूदिया का सबसे बड़ा उत्पादक और उभोगता देश है हाली में संपन्न हुए ASEAN Athletics Championship 2019 में चीन जो की पहले अस्थान पर रहा ने कुल कितने पदक जीते हैं ASEAN Athletics Championship 2019 21-24 अप्रेल तक दोहा कतर के खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम में आयोजित किया गया जिसमें चीन 29 पदक के साथ प्रथम अस्थान पर और बहरीन 22 पदक के साथ सेकंड अस्थान पर जबकि जापान 18 पदक के साथ थर्ड अस्थान पर यानि इस कोस्चन का ए आप्शन सई होगा हाली में संपन्न हुए ASEAN Athletics Championship 2019 में भारत ने कुल कितनी पदक जीते हैं ASEAN Athletics Championship 2019 में भारत ने कुल सब्तरा पदक जीते हैं जिसमें तीन स्वड साथ रजत और साथ कांस पदक हैं यानि इस कोस्चन का ए आप्शन सई है निश्ट कोस्चन है ASEAN Athletics Championship 2019 में किस भारती एथलीट ने स्वड पदक जीता ASEAN Athletics Championship 2019 में भारत की तरफ से गुमती मारी मुथू 800 मीटर की दवड में तेजिंदर पासिंग तोर ने पूर्सों की साथ पुट असपरधा में और पी यू चित्रा महिलाओं की 1500 मीटर असपरधा में स्वड पदक जीता है यानि इस कोस्चन का D option सही है उपरोप्ट सभी नेस्ट कोस्चन है ISSF बिशुकप 2019 में 10 मीटर एयर पिश्टल मिश्चित असपरधा में किस भारती जोड़ी ने स्वड पदक जीता ISSF का फुल फार्म होता है International Shooting Sports Federation बिशुकप 2019 में 10 मीटर एयर पिश्टल मिश्चित असपरधा में मनुभाकर और सौरप चोधरी की जोड़ी ने स्वड पदक जीता है यानि इस कोस्चन का A option सही है ISSF निशाने बाजी बिशुकप 2019 बीजिंग में आयोजित किया गया भारत के मनुभाकर और सौरप चोधरी की जोड़ी ने 10 मीटर एयर पिश्टल मिश्चित असपरधा में सीर्स अस्थान पर है मनुभाकर और सौरप चोधरी ने फाइनल में चीन की जियांग, रैक्सिन और पांग वेई को 16-6 से हराया है इसके पहले यह गेम फरवरी में आजित किया गया था, नई दिल्ली में इसमें भी मनुभाकर और सौरप चोधरी ने स्थान पर जीता था ISSF निसाड़े बाजी बिशुकप 2019 भारत के अविशेक वर्मा ने 10 मीटर एयर पिश्टल एकलस परधा में स्वडपद जीता है यानि इस कोश्चन का D option सही है ने 10 कोश्चन है वरूर 19 नौसेनिक युद्धा भ्यास का आयोजन भारत और किसके मध्य आयोजित किया जा रहा है वरूर 19 नौसेनिक युद्धा भ्यास का आयोजन भारत और फ्रांस के मध्य आयोजित किया जा रहा है यानि इस कोश्चन का B option सही है मैई 2019 में भारत और फ्रांस की नौसेना के मध्य वरूर 19 युद्धा भ्यास आयोजित किया जाएगा वरूर 19 नौसेनिक युद्धा भ्यासों में भारत मिग 21 के लड़ाकों भीवानों के साथ अपने एयरक्राफ्ट केरियर आई एनस विक्रमादित का उप्योग करेगा जबकि फ्रांस की तरफ से इस युद्धा भ्यास में एयरक्राफ्ट केरियर यफ यनियस चार्ल्स डी गाल तथा राफेल जेट्स हिस्सा लेंगे तो फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो अपने दोस्तों को भी सोचल एटवर के तुरी सेयर कर सकते हैं वाट्सटप, फेस्बूक, इंस्टाग्राम और सोचल मेडिया पर थैंक्स फार यूर टाइम